नमस्कार, आज का हमारा टॉपिक है Varignon's theorem. The algebraic sum of moments of two coplanar forces not forming a couple acting on a rigid body about any point in their plane is equal to the moment of their resultant about that point. कोई भी अगर हमारे पास दो कोप्लेनर फोर्सेस है तो उनको दो कोप्लेनर फोर्सेस के जो मोमेंट्स का अलजेब्राइक सम होगा किसी भी पॉइंट के अबाउट, वो उन दोनों फोर्सेस के रिजल्टेंट के मोमेंट्स के इक्वल होगा अबाउट that point. तो यहाँ पर हमारे पास दो केस बनेंगे। केस फर्स्ट हम डिस्कस करते हैं। Case one, when the forces intersect at a point, intersect at a point. जब दो फोर्सेस हमारे पास इंटरसेक्ट करते हैं, ओ पॉइंट पर मान लीजिए इंटरसेक्ट करते हैं, ये हमारे पास फोर्स है क्यू, ये फोर्स है पी, और इन दोनों का रिजल्टेंट है आर। तो हमें ये प्रूव करना है कि पी और क्यू का जो मोमेंट्स है किसी भी पॉइंट के अबाउट, सपोज करिए ओ हमारे पास पॉइंट है, इसको थोड़ा आगे बढ़ा लेते हैं आप। ओ एक पॉइंट है, आर्बिट्रेरी पॉइंट है इन this plane. तो जो P का moment about this point plus Q का moment about this point is equal to the moment of this resultant about this point. R is the resultant of P and Q. ये हमें प्रूव करना है। तो हम क्या करते हैं, ओ से परपेंडिकुलर ड्रा कर लेते हैं। यहाँ पर परपेंडिकुलर ड्रा करेंगे। P की जो लाइन ऑफ एक्शन है, सपोज करो ये L है, इस पॉइंट को आप मान लेते हैं A, जहाँ पर ये दोनों फोर्सेज एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं। यहाँ पर परपेंडिकुलर ड्रा करते हैं, सपोज this is M, और इस पर परपेंडिकुलर ड्रा करते हैं, ये एन मान लेते हैं, इसको एन मानते हैं, और यहाँ पर परपेंडिकुलर ड्रा करते हैं, इसको एल मान लेते हैं। और एक लाइन ओ को हम ए से मिला देते हैं, ये परपेंडिकुलर ड्रा करते हैं आप ए एक्स, ए एक्स जो पर है वो क्या है, परपेंडिकुलर टू ओ ए। अभी हम एंगल कंसिडर कर लेते हैं, let angle O A N this is equal to alpha, angle O A M, O A M ये पूरा जो एंगल है ये beta, angle O A N this is equal to gamma.
यानी ये एंगल है अल्फ़ा, ये एंगल है बीटा और ये वाला एंगल है ये गामा। तो अब मोमेंट्स निकालते हैं पी फोर्स का about this point. Moments of, moment of P about O, this will be equal to, किसी भी फोर्स का जो मोमेंट होता है वो किसके इक्वल होता है, किसी पॉइंट के about force into perpendicular distance O N, क्योंकि पी की जो लाइन ऑफ एक्शन है उससे परपेंडिकुलर डिस्टेंस ओ एन बनती है। दिस इज इक्वल टू, इसको हम लिख सकते हैं ओ एन को, क्योंकि ये राइट एंगल ट्रायंगल है ओ ए एन, तो इसमें O N upon O A, O N upon O A, this can be written as, थोड़ा सर्फ कम करते हैं इधर, O N upon O A, this is equal to sine alpha. तो ओ एन को हम लिख सकते हैं O A into sine alpha. तो this is equal to O A हम इधर लिख लेते हैं बाहर की तरफ, इंटू पी साइन अल्फा को ऐसे लिख लेते हैं cosine pi by two minus alpha. अभी ये वाला एंगल जो है पी जो है वो ओ ए के साथ अल्फा एंगल बनाता है, तो ए एक्स के साथ कितना बनेगा 90 माइनस अल्फा, क्योंकि टोटल 90 है, तो ये वाला एंगल कितना है 90 माइनस अल्फा। तो ओ ए इंटू इसको क्या लिखा जा सकता है, resolved part of P along A X. अभी हम मोमेंट निकालेंगे, moment of Q about O, तो ये होगा पी इंटू, सिमिलरली कर, करेंगे हम पी इंटू ओ एम, क्योंकि क्यू से परपेंडिकुलर डिस्टेंस ओ एम है, तो ओ एम को लिख सकते हैं हम O A sine beta. This is equal to O A को बाहर लिखो, P into sine beta O A into P sine beta को cosine pi by two minus beta लिख लें, तो ये क्या लिख सकते हैं हम O A into resolved part, sorry यहाँ पर क्यू आएगा, क्यू का निकाल रहे हैं ना, तो इधर क्यू, तो O A into resolved part Q along A X. अभी निकालेंगे moment of R about O. तो ये वैसे सिमिलरली अपन प्रूव कर सकते हैं ऐसे, R into O L, R into O L को हम O A into sine of gamma लिख सकते हैं। तो लास्ट में ये अपने पास आ जाएगा O A into resolved part of R along A X. Now algebraic sum करते हैं आप। Algebraic, algebraic sum of moments of P plus algebraic, uh, moment of Q about O, यानी P और Q का जो मोमेंट है उनका अलजेब्राइक सम करते हैं तो वो O A into resolved part of P along A X plus O A into resolved part of Q along A X. ये हमने इन दोनों का अलजेब्राइक सम कर दिया। तो अलजेब्राइक सम हमारा किसके, ओ ए कॉमन ले लेंगे हम, ओ ए कॉमन लेंगे, O A into resolved part of P along A X plus resolved part Q along A X. This is equal to O A into algebraic sum of the resolved part of the forces. ये किसके इक्वल होता है, result, uh, resolved part of resultant, और P और Q का रिजल्टेंट है R, तो इसको लिख सकते हैं resolved part of R along A X. और ये हमने प्रूव किया था, ये क्या है, moment of R about O, O के अबाउट इसका मोमेंट है। तो ये इसमें हमें प्रूव करना था। अभी हम सेकंड पार्ट, अ, सेकंड केस इसका डिस्कस करेंगे। सेकंड केस क्या है, पहले केस जो हमने डिस्कस किया था वो था when the forces intersect at a point, जब फोर्स इंटरसेक्ट करते हैं। अगर इंटरसेक्ट नहीं करते तो इसका मतलब पै-, अ, पैरेलल फोर्सेस, अगर फोर्सेस क्या हो, पैरेलल हो। पैरेलल भी दो तरीके से हो सकता है। फर्स्ट है लाइक, parallel forces, like forces ही लिख लेते हैं। मान लो P और Q हमारे पास दो फोर्सेस हैं, P और Q, like forces है, इन दोनों का रिजल्टेंट क्या होगा, R is equal to P plus Q। अगर P A पर काम करे, ये B पर और ये C पर, तो इसका मतलब P, अ, एक बार हम ये ले लेते हैं, मान लो O point के अबाउट हमें देखना है, तो O से हम क्या कर लेंगे, क्योंकि तीनों फोर्सेज है एक ही लाइन ड्रा कर लेते हैं जो तीनों पर परपेंडिकुलर होगी। इसको A मान लेते हैं, इसको B मान लेते हैं और इसको C मान लेते हैं। P A पर काम करे, Q B पर काम करे और इन दोनों का रिजल्टेंट C पर काम करे, तो पैरेलल फोर्सेज में हमने डिस्कस किया था कि C एक ऐसा पॉइंट होता है such that P into A C is equal to Q into C B. Now हमें प्रूव करना है P का moment about this point plus Q का moment about this point is equal to moment of R। तो हम निकालते हैं moment of P about O plus moment of Q about O। ये हमें रिजल्टेंट के मोमेंट के बराबर प्रूव करना है। P का मोमेंट होगा P into O A plus Q का मोमेंट होगा Q into O B। Now P O A को हम लिख सकते हैं O C minus A C, O A को हम लिख सकते हैं O C minus A C plus Q, O B को लिख सकते हैं हम O C plus C B। तो P into O C minus P into A C plus Q into O C plus Q into C B, क्योंकि ये दोनों बराबर है तो एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, तो ये बचा P plus Q into A C, यानी R into, O C, R into O C। ये क्या है, moment of R about O, ये आर का मोमेंट है ओ के अबाउट। नेक्स्ट केस इसका जो पैरेलल फोर्सेस का, पैरेलल फोर्सेस में भी दो केस हमारे पास, लाइक फोर्सेस और अनलाइक फोर्सेस। अब सेकंड हम डिस्कस करते हैं अनलाइक फोर्सेस का, यानी जब फोर्सेस क्या हो, अनलाइक हो। सपोज करो P हमारे पास ये फोर्स है और Q ये फोर्स है, दोनों अनलाइक हैं। तो किसी कोई पॉइंट हम O लेते हैं, O से परपेंडिकुलर ड्रा कर लेते हैं, जो P को A पर काटता है और इसको B पर काटता है।
ये पॉइंट ओ है, इन दोनों का रिजल्टेंट होगा P minus Q, P minus Q जो सी पर काम करेगा, such, such that P into A C is equal to Q into C B. अभी ये हमें निकालना है moment of P about O plus moment of Q about O. तो P का मोमेंट होगा P into O A और इसका मोमेंट होगा, इसकी डायरेक्शन क्योंकि ये क्लॉकवाइज बनेगा अभी Q का, तो minus Q into O B. O A को हम लिख सकते हैं O C plus C A minus Q. O B को लिख सकते हैं हम O C plus C B. तो P into O C plus P into C A minus Q into O C minus Q into C B. अब पी ए सी और क्यू सी बी तो बराबर है, ये कैंसिल हो जाएंगे, बचा क्या हमारे पास P minus Q into O C, P minus Q R के बराबर आर इंटू ओ सी। ये है moment of R about O. यानी किसी भी केस में हमने तीन केस डिस्कस किए हैं, जब फोर्सेस इंटरसेक्ट करते हैं तब भी रिजल्टेंट का जो मोमेंट होता है वो अल्जेब्राइक सम होता है of moments of the forces. Parallel forces में भी दो केस हमने डिस्कस किए, उसमें भी यही होता है कि रिजल्टेंट का moment is equal to algebraic sum of the moments of the forces. तो this is Varignon's theorem. Now we have an example. Three forces three P, seven P, five P act along the sides A B, B C, C A of an equilateral triangle ABC. Find the magnitude and direction of their resultant and find also the point E in which the line of action meets BC. अभी BC line आप ये मान लेते हैं, ABC एक ट्रायंगल है, ABC equilateral triangle है, ABC, यानी इसका पर-, जो प्रत्येक एंगल होगा वो 60 डिग्री का होगा। जो थ्री पी फोर्स काम करे अलोंग ए बी, यहाँ पर थ्री पी है, बी सी के अलोंग सेवन पी है और सी ए के अलोंग है फाइव पी। पहले तो हमें इन तीनों फोर्सेस का रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन फाइंड आउट करनी है। आप मान लेते हैं let R be the resultant making an angle theta with B C, B C के साथ रिजल्टेंट है वो थीटा एंगल बनाता है।
अभी जो रिजल्टेंट का रिजोल्व्ड पार्ट होगा वो किसके इक्वल होगा, थ्री पी का resolved part plus seven P का resolved part plus five P का resolved part along any direction. तो अपन बी सी के अलोंग ही रिजोल्व करते हैं, resolving along B C and perpendicular to it, resolving along B C and perpendicular to it, और उसके परपेंडिकुलर हम इनको रिजोल्व करते हैं। आर का रिजोल्व्ड पार्ट होगा R cosine theta, this is equal to three P जो है वो बी सी के साथ कितना एंगल बनाएगा, थ्री पी की डायरेक्शन ये है तो हमें एंगल ये वाला देखना पड़ेगा, ये सिक्सटी ये हो गया, बी सी के साथ देखना ना हमें, तो sixty plus one eighty two forty यानी three P into cosine of two forty plus seven P into cosine of zero, seven P B C के साथ जीरो एंगल बनाता है, plus five P cosine of one twenty degree <clears throat> क्योंकि फाइव पी ये सिक्सटी का है तो ये वन ट्वेंटी डिग्री का। <clears throat> तो आर कोसाइन थीटा और सिमिलरली आर साइन थीटा क्या बनेगा, this is equal to three P sine two forty plus seven P sine zero plus five P sine one twenty degree. R cosine theta की value this is equal to cosine two forty की value cosine one eighty plus sixty को माइनस कोसाइन सिक्सटी यानी minus one by two, three P into minus one by two plus seven P cosine one twenty की वैल्यू माइनस वन बाई टू तो plus five P into minus one by two, that is R cosine theta is equal to minus three P minus five P तो minus eight P upon two four P, तो ये आया three P. R sine theta की value three P sine two forty यानी थ्री पी इंटू इसकी वैल्यू आएगी minus root three by two, ये जीरो और इसकी value root three by two. That means R sine theta is equal to ये हो जाएगा, ये हुआ फाइव और ये है थ्री, फाइव माइनस टू यानी two root three by two P, यानी रूट थ्री पी आ, आ जाएगा। तो इनका स्क्वायर करके जोड़ते हैं, आर स्क्वायर की वैल्यू आएगी nine P square plus three P square, that is R square is equal to twelve P square, that is R is equal to two root three P. ये आर की वैल्यू अपने पास आ जाएगी two root three P. Divide करेंगे तो टेंजेंट थीटा किसके इक्वल आएगा, tangent theta is equal to Root three P upon three P यानी वन बाई रूट थ्री। इसका मतलब थीटा या तो थर्टी डिग्री होगा या फिर तीसरे क्वाड्रेंट में टेंजेंट पॉजिटिव होता है, इसका मतलब या टू वन ज़ीरो डिग्री होगा। लेकिन ये जो है अपने पास कोसाइन थीटा और साइन थीटा दोनों पॉजिटिव है, इसका मतलब थीटा फर्स्ट क्वाड्रेंट में हुआ, थीटा क्या बनेगा थर्टी डिग्री। अभी हमें ये पॉइंट निकालना है, ई पॉइंट की जो रिजल्टेंट है वो बी सी को किस पॉइंट पर काटता है, जो ई पॉइंट जिस पॉइंट पर काटता है उसकी पोजीशन क्या है। <clears throat> तो हम आर का मोमेंट्स ले लेते हैं ई के अबाउट। अभी क्या है कि Varignon's Theorem के अकॉर्डिंग रिजल्टेंट का जो मोमेंट होता है वो उसके फोर्सेस के मोमेंट्स के इक्वल होगा। तो आप मोमेंट्स लेते हैं, मोमेंट्स अबाउट ई। तो ई के अबाउट अगर हम मोमेंट लेंगे, आर का मोमेंट होगा R into perpendicular distance zero है, थ्री पी का लेंगे, यहाँ से परपेंडिकुलर ड्रा करना पड़ेगा अपने को। ये अपन ने सपोज करो परपेंडिकुलर ड्रा किया, एम ले लेते हैं, तो three P into M E plus seven P, seven P E में से गुजरता है perpendicular distance zero plus five P, यहाँ से परपेंडिकुलर इस पर ड्रा कर लेते हैं सी ई एन, तो इंटू ई एन, लेकिन ये नेगेटिव आएगा, क्लॉकवाइज रोटेशन हो रही है इसके कारण। तो थ्री पी एम ई की वैल्यू निकालते हैं, ये नाइन्टी डिग्री का एंगल है, तो इस राइट एंगल ट्रायंगल में ई एम बी में जो एम ई होगा वो होगा B E sine sixty, B E sine sixty plus ये जीरो हो ही गया, ये भी जीरो है, और इधर माइनस फाइव पी, ये ई एन क्या होगा, क्योंकि ये वन, ये सिक्सटी का तो ये वर्टिकली अपोजिट एंगल है, ये भी सिक्सटी, तो ई एन आएगा, ये था अपने पास पॉइंट सी, तो सी ई साइन सिक्सटी डिग्री, तो five P C E sine sixty is equal to three P B E sine sixty, sine sixty sixty cancel हो जाएगा दोनों तरफ, पी भी कैंसिल हो जाएगा, तो five C E B E और इनका रेशियो आ जाएगा अपने पास C E upon B E, this is equal to three upon five. तो ये ई की पोजीशन अपने पास आ जाएगी।
Next example, forces P Q R act along the sides B C A C B A respectively of an equilateral triangle. If their resultant is a force parallel to B C through the centroid of the triangle, prove that Q is equal to R is equal to P upon 2. Triangle जो है वो राइट, अ, इक्विलेटरल ट्रायंगल है ए बी सी। क्योंकि इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो इसका जो सेंट्रोइड जी होगा, जी से प्रत्येक साइड की जो डिस्टेंस होगी वो बराबर होगी। डिस्टेंस को अपन डी मान लेते हैं, डिस्टेंस तीनों साइड से जी की बराबर होगी, वो डिस्टेंस डी सपोज कर लेते हैं। जो रिजल्टेंट है वो बी सी के पैरेलल है, let R be the resultant. अभी हम, अ, रिजल्टेंट का मोमेंट लेते हैं about G, moment about G. R का मोमेंट परपेंडिकुलर डिस्टेंस, क्योंकि आर जी में से गुजरता है इसलिए आर की जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगी जी से वो जीरो होगी। This is equal to forces P Q R, ये बी सी के अलोंग पी इधर काम करता है और ए सी के अलोंग क्यू काम करता है और बी ए के अलोंग नहीं, अ, पी काम करता है बी सी के अलोंग, ए सी के अलोंग क्यू काम करता है और बी ए के अलोंग are. रिजल्टेंट हम आर डैश मान लेते हैं। <clears throat> तो R dash into zero this is equal to P की रोटेशन जी के अबाउट एंटी क्लॉकवाइज है तो P into D minus Q, Q की क्लॉकवाइज है तो माइनस इसलिए आया तो क्यू इंटू डी, आर की भी क्लॉकवाइज है तो माइनस आर इंटू डी। तो zero is equal to D common ले लेते हैं, P minus Q minus R, D zero हो नहीं सकता इसलिए P minus Q minus R is equal to zero. अभी हम रिजोल्व करते हैं क्योंकि जो रिजल्टेंट आर डैश है this is parallel to B C, तो उसके परपेंडिकुलर रिजोल्व कर लेते हैं क्योंकि आर डैश का जो रिजोल्व पार्ट होगा परपेंडिकुलर डायरेक्शन में वो जीरो होगा। रिजोल्विंग करते हैं हम, रिजोल्व करते हैं along perpendicular to B C, B C के परपेंडिकुलर रिजोल्व करते हैं तो आर डैश, अभी जो आर डैश है वो बी सी के साथ जीरो एंगल बनाता है तो परपेंडिकुलर में क्या आएगा इसका sine zero resolve part, this is equal to P into sine zero, क्योंकि पी बी सी के साथ जीरो एंगल बनाता है, हम परपेंडिकुलर देख रहे हैं इसलिए साइन आ रहा है इसमें, प्लस क्यू, क्यू अपने पास ये है क्यू की डायरेक्शन और बी सी ये है तो इसके साथ एंगल होगा 180, ये हुआ, अ, ये 60 है तो ये 120, तो टोटल हो गया अपने पास one eighty plus one twenty, ये sine three hundred, Q into sine three hundred plus R बनाएगा अपने पास, ये वन एट्टी आर की डायरेक्शन ऊपर की तरफ है, ठीक है, ये सिक्सटी डिग्री का, तो ये R into sine sixty degree, तो ये जीरो, ये भी zero plus Q sine three hundred की वैल्यू होगी minus sine sixty plus R sine sixty. इसको इधर ले आते हैं तो क्यू साइन सिक्सटी आएगा, तो क्यू साइन सिक्सटी इधर आ जाएगा, आर साइन सिक्सटी इधर, साइन सिक्सटी से साइन सिक्सटी कैंसिल हो जाएगा, Q is equal to R ये आ जाएगा। अब इस जो इक्वेशन में है Q is equal to R हम इसमें रख देते हैं, यानी आर की जगह क्यू रखेंगे तो P is equal to two Q आ जाएगा, यानी Q is equal to P upon two. Q और आर तो इक्वल है ही, क्यू पी अपॉन टू के भी इक्वल है, इसलिए Q is equal to R is equal to P upon two, ये इसमें हमें प्रूव करना था।